Hello everyone, welcome you all to Parcham classes. I am Janvi. See, हम डिस्कस करने वाले हैं weekly current affairs. Basically 26 नवंबर से 3 दिसंबर तक के जितने भी यहाँ पे Important Current Affairs रहे हैं, हम उनको यहाँ पे सबसे पहले बुलेट्स हेडलाइन के फॉर्म में देखेंगे। देखो, लास्ट सेशन से हमने थोड़ा फॉर्मेट चेंज किया था, तो यहाँ पर सबसे पहले हम कैटेगरी वाइज यहाँ पर हमने नेशनल, इंटरनेशनल, स्पोर्ट्स में कैटेगरी वाइज जितनी भी न्यूज़ हैं उनकी हेडलाइंस डिस्कस करनी है। उसके बाद हम मेन सेगमेंट पे चलेंगे, जहां पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर रहे हैं आपके 26 के थ-, से 3 तक के 35 क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिए हैं आज के वीडियो में, और हम इन 35 क्वेश्चंस की डिटेल एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले हम एमसीक्यू फॉर्मेट में क्वेश्चन देखेंगे एंड then फिर उस क्वेश्चन से रिलेटेड कौन सी न्यूज है उसका डिटेल डिस्कशन करेंगे। ओके, सो सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट डेज एंड वीक्स के बारे में। National milk day 26 of November को सेलिब्रेट किया जाता है। बेसिकली 2014 में जो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड है और इंडियन डेयरी एसोसिएशन है, उनके साथ 22 स्टेट लेवल के जो भी मिल्क फेडरेशंस हैं, उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम नेशनल मिल्क डे सेलिब्रेट करेंगे। किसकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन? डॉक्टर वर्गीस की बर्थ एनिवर्सरी के दिन। डॉक्टर वर्गीस को father of white revolution in India के नाम से भी जाना जाता है। नाउ कॉन्स्टिट्यूशन डे यानी कि संविधान दिवस, ये सेलिब्रेट किया गया 26 ऑफ नवंबर को। बेसिकली आप देखोगे तो यहाँ पर 26 जनवरी 1950 के दिन जो कॉन्स्टिट्यूशन था हमारा वो इनैक्ट हुआ। ठीक है, 2015 में गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि हम 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाएंगे, सो that जो कॉन्स्टिट्यूशन की वैल्यूज हैं वो सिटीजन्स तक पहुंची, क्या इंपॉर्टेंस है उसकी कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, और ज्यादा से ज्यादा जो सिटीजन्स हैं वो अवेयर हो सकें। तो ठीक है, इसके पीछे का ये मोटिव था आपका कॉन्स्टिट्यूशन डे सेलिब्रेट करने का। Next, international jaguar day 29 of November को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। देखो, जगुआर का साइंटिफिक नेम है पैंथेरा ऑनका। ठीक है, ये इकलौती बिग कैट है लैटिन अमेरिका की। अगर आप देखोगे तो almost 18 countries from Mexico to Argentina, jaguar जो है इकलौती ऐसी बिग कैट है जो उस रीजन में पाई जाती है। नाउ वर्ल्ड एड्स डे ये सेलिब्रेट किया जाता है फर्स्ट ऑफ दिसंबर के दिन। इस साल की थीम रही है लेट कम्युनिटीज लीड। अगर हम इसकी हिस्ट्री देखें कि कब से मनाया जाता है वर्ल्ड एड्स डे, तो यहाँ पर आप देखोगे 1988 में दिसंबर फर्स्ट पे इस साल को पहली बार यहाँ पे वर्ल्ड एड्स डे मनाने की शुरुआत की गई थी।
आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहूंगी। जो भी स्टूडेंट्स अपकमिंग 2024 के एसएससी एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर एक कोर्स अवेलेबल है, SSC general awareness target 2024। सी इस कोर्स के अंदर आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे, उन लेक्चर्स के पीडीएफ मिलेंगे जिससे आप आसानी से डाउनलोड करके सेव कर सकते हो। साथ ही साथ live problem solving sessions conduct कराए जाएंगे और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का आपको डिटेल्ड एनालिसिस एंड डिस्कशन भी मिलेगा। प्लस आपकी प्रिपरेशन और अच्छे से एनहेंस हो सके उसके लिए आपको 10 एडिशनल मॉक टेस्ट पेपर भी प्रोवाइड कराए जाएंगे। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है तो आप दिए गए कॉन्टेक्ट नंबर पे हम, हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। Okay, now we will discuss the appointment section. See यहाँ पे फिक्की यानी कि federation of Indian chambers of commerce and industry, यहाँ के प्रेसिडेंट जो है इलेक्ट हुए हैं अनीश शाह। नेक्स्ट देखिए जस्टिस विवेक चौधरी ने Patna high court as a जज की ओथ यहाँ पर ली है। ये जो ओथ है वो आपकी राजभवन में द प्रेजेंस ऑफ गवर्नर की ली गई है। नेक्स्ट मिजोरम के गवर्नर हरि बाबू ने यहाँ पर for the first time air force officer जो कि एक वुमेन है उनको एडीसी अपॉइंट किया है, यानी कि आपका आईडी कैंप। ठीक है, कौन है ये? ये है आपकी Manisha Parikh. Now we will discuss the important awards. देखिए यहाँ पे सफीना हुसैन, ये जो है एजुकेट गर्ल्स की फाउंडर है, इन्हें मिला है वाइस अवार्ड। बेसिकली ये जो आपकी वाइस की 11 समिट चल रही थी यानी कि world innovation summit for education, उस, अ, यहाँ पे इस सेरेमनी में इनको ये अवार्ड जो है दिया गया। ये पहली ऐसी वुमेन बन गई हैं जिन्होंने वाइस प्राइज जो है जीता है। नेक्स्ट देखो यहाँ पर जो एनएचपीसी लिमिटेड है उसे यहाँ पर एनुअल रिपोर्ट कैटेगरी में सेकेंड प्राइज मिला है। यहाँ पर देखिए आपकी P S, P R S I national award 2023 की सेरेमनी चल रही थी यानी public relation society of India की, और इसी में आपको एनएचपीसी को सेकेंड प्राइज दिया गया है in annual category. Okay, now book section हम देखेंगे। The book, यहाँ पर एक किताब है Pranab my father daughter remembers. ये बुक जो है लिखी है प्रणब मुखर्जी की जो डॉटर है शर्मिष्ठा मुखर्जी, उन्होंने। और यहाँ पर इस बुक का मेन फोकस है कि फादर और डॉटर के बीच में किस तरीके का यहाँ पे बॉन्ड है। इस बुक को पब्लिश किया है रूपा पब्लिकेशन ने। नाउ एक किताब है जिसका नाम है थ्रेड बाय थ्रेड। ये जो बुक है ये लिखी गई है शंभू कुमार यानी कि एस कुमार के नाम से भी हम जिन्हें जानते हैं उनके ऊपर। इस बुक को रिलीज किया है कपिल देव ने। शंभू कुमार के बारे में बता दूं कि जो पॉलिस्टर ब्लेंड है, पॉलिस्टर जो फैब्रिक होता है एक कपड़े का, उसके इंट्रोडक्शन में इनका बहुत बड़ा हाथ है भारत के अंदर। मिडिल क्लास और जो लोअर इनकम ग्रुप है उन्हें अफोर्डेबल फैब्रिक में एक सही तरीके का, अ, रेडीमेड गारमेंट्स जो आप अभी देख रहे हो पॉलिस्टर फैब्रिक में चल रहा है, तो यहाँ पे भारत में इस फैब्रिक की इंट्रोडक्शन इन्होंने ही की।
Now state news में हम देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट यहाँ पर न्यूज रही है। सबसे पहले देखो सीएम योगी आदित्यनाथ ने यहाँ पर हॉट कुक मील स्कीम जो है शुरू की है। बेसिकली ये जो स्कीम है ये मिड डे मील प्रोग्राम की जो सक्सेस को देखते हुए निकाली गई है आंगनवाड़ी के लिए। आंगनवाड़ी में जो तीन साल से छह साल तक के बच्चे होते हैं उनको यहाँ पर nutrition meal provide, nutritious meal provide कराने का एम है, जो कि इस स्कीम के थ्रू टारगेट किया जा रहा है। नाउ हरदीप सिंह पुरी ने लॉन्च किया है सेकंड फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन। कहाँ पे लॉन्च किया गया है आपका? ये लॉन्च किया गया है रविदास घाट वाराणसी के अंदर, ठीक है। ये आपका सेकंड जो है फ्लोटिंग सीएनजी स्टेशन होगा। नेक्स्ट देखिए, महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि आपका अंधेरी वेस्ट में स्ट्रीट है एक, उसका नाम रखा जाएगा नेशनल अवार्ड विनिंग एक्टर और डायरेक्टर विक्रम चंद्रकांत गोखले के नाम पर। किसके नाम पर? विक्रम चंद्रकांत गोखले, जो कि एक नेशनल अवार्ड विनिंग एक्टर रह चुके हैं और डायरेक्टर भी रह चुके हैं, इनके नाम पे जो आपका अंधेरी वेस्ट का स्ट्रीट है उनका नाम उस, उस स्ट्रीट का नाम रखा जाएगा। नाउ देखो यहाँ पर बिहार का जो कास्ट सर्वे आया था 2022 का, उसमें ये पता चला कि वन थर्ड जो बिहार की पॉपुलेशन है वो आज भी पॉवर्टी में रह रही है। इस चीज को देखते हुए यहाँ पे बिहार कैबिनेट ने एक रिजोल्यूशन पास किया है कि बिहार को आपका स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जो है वो मिलना चाहिए। बेसिकली देखो, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस किसी भी राज्य को दिया जाता है वहां की डेमोग्राफी को देखकर और साथ ही साथ वहां पर सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट कितना हुआ है ये सारी चीजें देखकर। तो बिहार गवर्नमेंट का ये कहना है कि बिहार के अंदर जैसा कि कास्ट सर्वे बता रहा है वन थर्ड पॉपुलेशन अभी भी जो है पॉवर्टी में रह रही है। इस आधार पर हमें जो है, क्योंकि हम सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन भी हमारी अच्छी नहीं है, हम वी आर नॉट डेवलप्ड, हमें स्पेशल स्टेटस जो है वो प्रोवाइड होना चाहिए। अगर हम बात करें तो फॉर द फर्स्ट टाइम अगर किसी स्टेट को यहाँ पर आपका स्पेशल स्टेटस दिया गया था तो वो है जम्मू कश्मीर, असम और नागालैंड इन 1969। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर नितिन गडकरी ने कोची के अंदर जो है क्लासिक इंपीरियल इनॉग्रेट की है। ये एक लग्जरी क्रूज वेसल है, ठीक है। यहाँ पर देखो आप देख रहे होंगे लास्ट सेशन में भी हमने डिस्कस किया था इन सरयू रिवर, वहां पे रामायणा जो क्रूज थी उसको इनॉग्रेट किया गया। तो ये देखो जो भारत में एक क्रूज टूरिज्म है उसको प्रमोट करने के लिए ये सारे आप देखोगे कई सारे जो है इस तरीके के लग्जरी क्रूज को लॉन्च किया जा रहा है। तो इसी इनिशिएटिव में यहाँ पे कोची के अंदर क्लासिक इंपीरियल को लॉन्च किया गया है। Now moving ahead national news segment. देखो यहाँ पर कैबिनेट ने अप्रूव कर दी है सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन की टर्म ऑफ रेफरेंस को, ठीक है। तो जो यहाँ पर सिक्सटींथ फाइनेंस कमीशन का टर्म ऑफ रेफरेंस बताया जा रहा है तो ये कवर करेगी पीरियड ऑफ फाइव ईयर जो कि शुरू होगा आपका अप्रैल वन ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स से, ठीक है।
ना देखो यहाँ पर इंडिया ने बायोगैस ब्लेंडिंग प्लांट को जो है यहाँ पर दो फेज में इस प्लांट को जो है लगाया जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर एक एनर्जी और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के रास्ते पे आगे बढ़ते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि यहाँ पर फेस्ड इंट्रोडक्शन होगा of blending compressed bio biogas with natural gas के प्लांट का। अब ये जो है इनिशिएटिव का मेन एम है कि ये जो डोमेस्टिक डिमांड है आपकी उसको पूरा करेगा, सो that जो हमारा नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल के ऊपर इम्पोर्ट्स हैं वो जो है कम हो सके, क्योंकि आप देखो कि 2070 तक नेट जीरो इमिशन टारगेट को अचीव करना है। तो यहाँ पर ये सारी चीजें उसी, अ, अ, उसी, अ, टारगेट को अचीव करने के लिए इनिशिएट की जा रही हैं बेसिकली। ना देखो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन डे के दिन प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने, अ, स्टैचू अनवील किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। अब हम बढ़ते हैं इंटरनेशनल न्यूज सेगमेंट की तरफ। देखो यहाँ पर रॉबर्ट शेटकिटोंग ने इन्हें अपॉइंट किया गया है next high commissioner of India to the Republic of Mozambique. ठीक है, मोजाम्बिक कहाँ है आपका, ये आप देख सकते हो अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, ये है आपका जिम्बाब्वे और ये है आपका मोजाम्बिक। ओके, नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, अ, इंडियन ओरिजिन के एमपी जो हैं, ठीक है, अ, डेव शर्मा, उन्हें इलेक्ट किया गया है as an Australian senator. Now we will discuss the important, uh, news in sports segment. देखो यहाँ पे गुजरात टाइटन, uh, के जो कैप्टन बने हैं वो शुभमन गिल बने हैं, क्योंकि अभी हमने देखा कि हार्दिक पांड्या को वापस से मुंबई इंडियन की फ्रेंचाइजी ने विया ट्रेड जो है वो रिटेन कर लिया है। तो यहाँ पर शुभमन गिल को 2024 के लिए आपका गुजरात टाइटंस का कैप-, कैप्टन बनाया गया है। नेक्स्ट देखो हॉकी, यहाँ पर, अ, पंजाब जो है, अ, आपका जो thirteenth hockey Indian senior, senior men national championship 2023 चल रहा था उसमें जीत हासिल की है। Now we will discuss the important news of science and tech segment. देखो यहाँ पर एक, अ, प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट 15 20, ठीक है, इसके अंदर टोटल 4 शीट गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स को बनाना है। तो यहाँ पर इस प्रोजेक्ट के तहत थर्ड नंबर की जो आपकी, अ, गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है उसका नाम है क्रेस्ट ऑफ यार्ड ट्वेल्व, अ, 12706 इम्पेल। इसको जो है डिफेंस मिनिस्टर ने लॉन्च किया है रिसेंटली। बेसिकली अगर आप देखोगे तो ये विशाखापट्टनम क्लास की third sheet guided missile destroyer है। ठीक है, कौन सी क्लास है ये भी इंपॉर्टेंट है, तो ये विशाखापट्टनम क्लास की डिस्ट्रॉयर है। नेक्स्ट देखो यहाँ पर इंडिगो जो इंडिया की लार्जेस्ट एयरलाइन है उसने अनाउंस किया है कि वो एक artificial intelligence power chat assistant जिसका नाम है सिक्स स्काई उसको लॉन्च कर रहे हैं। बेसिकली ये टूल जो है आपका जो भी इस पूरे एविएशन इंडस्ट्री में जितने भी आपके प्रोसीजर होते हैं और, अ, जितने भी एसओपीज होते हैं उनको स्ट्रीमलाइन करने के लिए और असिस्ट करने के लिए ये एआई टूल डेवलप किया गया है।
Now we will see the banking news. देखिए यहाँ पे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो आपका P I, P I D F fund है यानी कि पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, उसको दो और सालों के लिए बढ़ा दिया गया है। अब ये जो है 31 December 2025 तक जो है इफेक्टिव रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए चाइना ने recently central bank of Saudi Arabia के साथ local currency swap deal sign की है। ये पूरा का पूरा एग्रीमेंट जो है वो तीन साल तक के लिए वैलिड रहेगा। Now we will discuss short news, यानी कि हम इसमें मिसलेनियस न्यूज देखेंगे जो अलग-अलग सेक्टर की और इंपॉर्टेंट न्यूज है। हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है वो आपका मनाया जा रहा है फर्स्ट December से और ये चलेगा दस December तक। कहाँ मनाया जाता है? नागालैंड के अंदर आप। नेक्स्ट देखिए छत्रपति शाह, शाहू जी महाराज यूनिवर्सिटी जो कानपुर में है आपकी, उसको यहाँ पर मिला है ग्रेड ए डबल प्लस। किसमें मिला है, किसकी तरफ से मिला है? National assistant assessment and accreditation council की तरफ से ये ग्रेडिंग जो है दी गई है। इंपॉर्टेंट न्यूज है ये, कौन सी यहाँ पे यूनिवर्सिटी को मिला है? सी जो भी बच्चे आर ओ ए आर ओ जो अपकमिंग एग्जाम है टारगेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर यूपी से रिलेटेड जितनी भी न्यूज है उनको तो आप पॉइंट आउट करके और उसको सेपरेट ही, सेपरेट कर लिया करो, सो that आपको जब रिवीजन करना होगा तो आपको वो current affairs ढूंढने नहीं पड़ेंगे अलग-अलग जगहों पर, ठीक है। तो छत्रपति शाहू जी महाराज यूनिवर्सिटी को ये ग्रेडिंग दी गई है। देखो अफगानिस्तान ने भारत के अंदर जो अपनी एम्बेसी थी उसे परमानेंटली क्लोज कर लिया है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पाकिस्तान ने यहाँ पर एक फॉर्मल एप्लीकेशन दी है ब्रिक्स मेंबरशिप में यहाँ पर इंक्लूड होने के लिए। नेक्स्ट देखो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड कंपनी जो ओपन एआई थी, हमने लास्ट सेशन में भी डिस्कस किया था और जब तक मैं ये क्लास रिकॉर्ड कर रही थी तब तक जो है सैम जो एल्टमैन थे उन्हें ओपन एआई से फायर कर दिया गया था। एंड अगेन आप देखोगे कि नेक्स्ट डे एक दिन के बाद ही यहाँ पर फिर से वापस से सैम एल्टमैन को अपॉइंट कर लिया गया है ओपन एआई का CEO. Now we will discuss multiple choice question और यहाँ पर हम डिटेल डिस्कशन भी करने वाले हैं, बट आप सभी मेरे साथ साथ उन क्वेश्चंस का आंसर करोगे सो that आपकी एक एंगेजमेंट बनी रहे, आप एक अटैच रहो टॉपिक से, ठीक है। सबसे पहला question, what milestone did Indian AstroSat achieve recently? तो एस्ट्रोसैट ने किस माइलस्टोन को रिसेंटली अचीव किया है? Detection of its 600 gamma ray burst. देखो यहाँ पर एस्ट्रोसैट जो है वो भारत का पहला ऐसा मल्टी वेवलेंथ स्पेस ऑब्जर्वेटरी है। इसका मेन काम होता है कि जो भी यहाँ पर सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स हैं, लाइक एक्सरे हो गया, ऑप्टिकल रे हो गया, यूवी स्पेक्ट्रल बैंड्स हो गया, उनको साइमल्टेनियसली स्टडी करना, ठीक है। तो यहाँ पर इस एस्ट्रोसैट ने सक्सेसफुली डिटेक्ट किया है अपनी 600 गामा रे बर्स्ट, जिसका नाम दिया गया है G R B two three one one double two B, ठीक है।
एस्ट्रोसैट की अगर हम बात करें तो इसका जो लिफ्ट ऑफ मास है वो आपका है 15 15 केजी का और इसे लॉन्च किया गया था आपका पीएसएलवी से सतीश धवन सेंटर श्रीहरिकोटा से। लॉन्चिंग डेट क्या है इसकी? इसकी लॉन्चिंग डेट है 28 सितंबर 2015, ठीक है। और आप देखोगे तो ये 650 किलोमीटर ऑर्बिट में इंक्लाइंड पोजीशन पे है, 6 डिग्री के एंगल पे to the equator. Next, which medical Which medal did Anish Bhanwal win in the men's 25 rapid fire pistol event at the ISSF World Cup Final 2023? आपसे पूछा जा रहा है कि जो ISSF final का वर्ल्ड कप 2023 हुआ था तो उसमें यहाँ पर अनीश भनवाल जो मेंस 25 रैपिड पिस्टल इवेंट में पार्टिसिपेट कर रहे थे उन्हें कौन सा मेडल मिला? So answer will be C, इन्हें देखो ब्रॉन्ज मेडल मिला है यहाँ पर शूटिंग में, ठीक है। और साथ ही साथ ये भारत का पहला ऐसा मेडल है in category of men 25 rapid fire pistol, ठीक है। ये जो पूरा का पूरा आपका ISSF World Cup final 2023 का टूर्नामेंट है वो आपका दोहा कतर के अंदर कंडक्ट कराया गया था। Now, who has been appointed by Kolkata Knight Riders, that is KKR, as, as their new mentor? तो यहाँ पर KKR के न्यू मेंटोर बने हैं गौतम गंभीर, ठीक है। गौतम गंभीर की अगर हम बात करें तो देखो अभी रिसेंटली जो है ये लखनऊ सुपर जायंट्स के मेंटोर थे लास्ट ईयर, अब इन्होंने लखनऊ सुपर जायंट्स छोड़ दिया है और केकेआर में आ गए हैं। केकेआर के ये कैप्टन भी रह चुके हैं 2011 से 2017 तक और इन्होंने केकेआर को दो टाइटल भी दिलवाई है आईपीएल की winning title. Okay, now joint military exercise Surya Kiran is organised between India and which of the following countries? तो सूर्य किरण जो है वो आपकी भारत और नेपाल के बीच में कंडक्ट कराई जाती है, ठीक है। तो भारत और नेपाल के बीच में आपकी ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाती है। ये एक एनुअल एक्सरसाइज है जो कि रोटेशन बेसिस पे दोनों कंट्रीज कंडक्ट कराती हैं। इस साल की अगर हम बात करें तो पिथौरागढ़ उत्तराखंड में आपका ये एक्सरसाइज कंडक्ट कराई जाएगी, जिसमें आर्मी, इंडियन आर्मी से 354 पर्सनल्स जो है पार्टिसिपेट करेंगे आपके कुमाऊं रेजिमेंट बटालियन के, ठीक है। और नेपाल आर्मी की तरफ से जो कंटीजेंट आ रहा है वो है आपका तारादल बटालियन। ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज आपकी 24 नवंबर से 7 दिसंबर 2023 तक कंडक्ट कराई जाएगी। Now who achieve the title of female grand master in chess? तो देखो आर वैशाली ने ये टाइटल अचीव किया है। बेसिकली चेन्नई की जो वैशाली रमेश बाबू है, ठीक है, वो बन गई है इंडिया की एटी फोर्थ ग्रैंड मास्टर, जिन्होंने टोटल आप देखोगे 2500 इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के जो रैंकिंग पॉइंट है उनको क्रॉस किया है और उसको क्रॉस करने के बाद यहाँ पे इन्हें ये टाइटल दिया गया है। साथ ही साथ ये ऐसी तीसरी प्लेयर हैं, फीमेल प्लेयर हैं, जिन्होंने ग्रैंड मास्टर टाइटल को जो है अटेन किया है।
Next, who has been honoured with the National Metallurgist Award? National Metallurgist का अवार्ड दिया गया है आपका ऑप्शन बी हो जाएगा डॉक्टर देवेशीष भट्टाचार्य। अब देखो जो डॉक्टर देवेशीष भट्टाचार्य हैं इन्हें ये अवार्ड दिया गया है आपका, और साथ ही साथ कुछ और भी अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन हुए हैं इस सेरेमनी में। यहाँ पर जो आपकी स्टील मिनिस्ट्री है वो इस अवार्ड को कंडक्ट कराती है। ये 2022 का एडिशन है जो अभी दिया जा रहा है। डॉक्टर निलॉय कुंडू इन्हें मिला है यंग मेटलर्जिस्ट इन्वायरमेंट कैटेगरी में अवार्ड, और साथ ही साथ आपके डॉक्टर कमची मुडाली को मिला है यहाँ पे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, ठीक है। और आपका अगिलन को मिला है award for young metallurgist in metal sciences का award. Now, who has become the fourth Indian to be honored with Pakistan's highest civilian award? कौन वो फोर्थ ऐसा इंडियन बन गया है जिसे पाकिस्तान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया गया है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा डॉक्टर सैयदना मुफादला सैफुद्दीन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो आपके सैयदना मुफादला है सैफुद्दीन, वो है आपकी जो आपकी दाऊदी बोरा सेक्ट है ऑफ इस्लाम, उसके हेड। अब यहाँ पर पाकिस्तान का जो हाईएस्ट ऑनर है निशान पाकिस्तान, इनको दिया गया है। अगर हम बात करें तो मोरारजी देसाई ऐसे पहले इंडियन हैं जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। Now, which technology has been introduced by Indian Railways to prevent accident caused by elephant on railway, railway track? तो आपको बताना है कि इनमें से किस टेक्नोलॉजी का यूज किया जाने वाला है जो आपके एक्सीडेंट्स हो रहे हैं एलिफेंट्स की वजह से रेलवे ट्रैक पर, उनको रोकने के लिए। तो देखो आपका आंसर हो जाएगा बी, गजरात सुरक्षा जो है इसे इंट्रोड्यूस किया गया है। बेसिकली ये एक एआई बेस्ड एल्गोरिदम पे चलने वाला मॉडल है। इसके अंदर आपका सेंसिटिव ऑप्टिकल फाइबर केबल्स का यूज किया गया है। अब देखो कैसे ये काम करेगा। बेसिकली यहाँ पर जो ये ऑप्टिकल फाइबर्स होंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जब भी प्रेशर पड़ेगा तो ये उन वेव्स से जो है एक्टिव होते हैं। तो हम, हमें पता है कि जो आपका फुटप्रिंट्स होता है एलिफेंट्स का, तो आप वो जब चलते हैं तो काफी दूर से ही वो वाइब्रेशंस जो है वो फील होती हैं। तो जैसे ही यहाँ पर एलिफेंट की फुटप्रिंट की वाइब्रेशन ऑलमोस्ट 200 मीटर के एरिया में आपका यहाँ पे ऑप्टिकल फाइबर्स को जो है प्रिडिक्ट करेंगे, डिटेक्ट करेंगे, तुरंत ये एक्टिव हो जाएँगे और यहाँ से वो अपना जो सेंसर है उसको एक्टिवेट कर देंगे, जिससे पता चल जाएगा कि एलिफेंट्स जो है वो ट्रैक पे हैं। अभी प्रेजेंट में इस, इस सिस्टम को बेसिकली वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, झारखंड, आसाम, केरला और कुछ parts of, some parts of Chhattisgarh and Tamil Nadu वहां पे आपका लगाने की बात कही जा रही है। और कहा जा रहा है कि पूरा का पूरा 700 किलोमीटर का जो एरिया होगा उस पर्टिकुलर फॉरेस्ट में, उस 700 किलोमीटर के एरिया में इस डिवाइस को इंस्टॉल किया जाएगा।
Now India's first sloth bear rescue centre is located in which of the following state? तो देखो यहाँ पर कर्नाटका के अंदर आपका भारत का पहला स्लोथ बियर रेस्क्यू सेंटर है और साथ ही साथ ये जो आपका रेस्क्यू सेंटर है ये पूरे विश्व का second largest sloth bear rescue centre बन गया है। तो अभी रिसेंटली इसको 18 साल कंप्लीट हुए हैं। कब एस्टेब्लिशमेंट हुई थी? 2005 में इसकी एस्टेब्लिश, एस्टेब्लिशमेंट हुई थी, जब यहाँ पर एक एसओएस साइन किया गया था between Karnataka forest department and zoo authority of Karnataka. अगर आप देखोगे तो ये आपका बनेरघट्ट जो है इसका नाम है, तो बनेरघट्ट स्लॉथ बियर जो रेस्क्यू सेंटर है वो यहाँ पर टोटल 60 स्लॉथ बियर आप देखोगे यहाँ पर इस पूरे एरिया में रहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर इन स्लॉथ बियर को बचाया क्यों जा रहा है? देखो क्या होता है कि कभी-कभी अ, इनको जो है बेसिकली डांसिंग पर्पसेस के लिए यूज किया जाता है, लाइक, अ, आप कह लो जो तमाशा दिखाते हैं आम भाषा में, तो उस चीज के लिए इन्हें यूज किया जा रहा था, पकड़ पकड़ के रखा जा रहा था। तो यहाँ पर इन सब चीजों से बचाने के लिए आपका Bannerghatta sloth bear rescue centre जो है वो बनाया गया। Now India's largest tiger reserve to be set up in which of the following states? Your answer will be A, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh के अंदर यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मर्ज करने की बात, जो प्रपोजल था उसको अप्रूव कर दिया है। कौन कौन सी है? देखो आपका एक नौरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और Rani Durgavati wildlife sanctuary. Nauradehi wildlife sanctuary आपका मध्य प्रदेश के तीन डिस्ट्रिक्ट्स को कवर करती है, सागर, दमोह, नरसिंहपुर और रायसेन डिस्ट्रिक्ट। रानी दुर्गावती आपका दमोह डिस्ट्रिक्ट में है बेसिकली। तो यहाँ पर इन दोनों टाइगर रिजर्व को अगर हम जोड़ देंगे तो लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व बनेगा, जिसका टोटल एरिया होगा 2300 square kilometres. Now who won the Booker Prize 2023? Answer will be B, Paul Lynch की बात हो रही है। देखो यहाँ पर पॉल लिंच ने एक बुक लिखी थी प्रॉफिट सॉन्ग। इस, इस पर्टिकुलर बुक के लिए यहाँ पर इन्हें बुकर प्राइज दिया गया है। बेसिकली आप देखोगे तो यहाँ पर जो इनकी बुक है वो टोटलिटेरियनिज्म के कंसेप्ट पे है कि एक आयरलैंड में बेस्ड एक स्टोरी है, ये एक फिक्शन नॉवेल है बेसिकली। तो आयरलैंड में कुछ ऐसी कंडीशन है कि वहाँ पर टोटल, टोटलिटेरियनिज्म की कंडीशन है और वॉर की स्थिति है। अब ऐसी स्थिति में एक वुमेन की कहानी है जो अपनी फैमिली को इन सारे कंडीशन से बचाती है। तो यहाँ पर जो है इसी कंसेप्ट के ऊपर इनकी जो बुक है प्रॉफिट सॉन्ग वो लिखी गई थी। इस अवार्ड को जीतने के बाद पॉल लिंच फिफ्थ ऐसे आयरिश ऑथर बन गए हैं जिसे इस प्रेस्टिजियस प्राइज से सम्मानित किया गया है। Now Khelo India para game mascot 2023 जो है वो लॉन्च किया गया है। क्या है मैस्कॉट? तो देखो उज्ज्वला यहाँ पे मैस्कॉट है जो आपका खेलो इंडिया का रखा गया है। बेसिकली इसका मतलब होता है स्पैरो, ठीक है। और ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि खेलो इंडिया पैरा गेम्स जो है वो लोगो और मैस्कॉट के साथ यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। अगर आप देखोगे तो ये जो उज्ज्वला मैस्कॉट है इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब है ये बेसिकली स्ट्रेंथ को रिमाइंड करा रहा है जो कि कई सारे फॉर्म में आती है, कई सारे स्प्रिंट में आती है, जो स्पिरिट आप तोड़ नहीं सकते हो, ये उस स्ट्रेंथ को जो है आपका रिमाइंड करा रहा है बेसिकली। 2018 से अभी तक के समय का अगर हम देखें तो यहाँ पर 11 खेलो गेम्स जो है कंडक्ट कराए जा चुके हैं। कौन कौन से? पांच तो उसमें से खेलो इंडिया यूथ गेम थे, थ्री खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम थे और थ्री खेलो इंडिया विंटर गेम्स थे। तो ये आप देखो कि काफी एक सक्सेसफुल जो है ये एक पूरा का पूरा इवेंट जो है चल रहा है। जब अगर हम देखें 2018 से और अभी तक का, तो खेलो इंडिया जो इस साल का है वो दिसंबर 10 से 17 दिसंबर तक जो है कंडक्ट करा, कराया जाएगा और इसमें कहा जा रहा है कि मोर देन 1400 एथलीट्स जो है पार्टिसिपेट करने वाले हैं। Now Mabela is seen in news. Mabela क्या है? ठीक है, तो देखो मबेला जो है वो एक वैक्सीन है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर इंडियन इम्यूनोलॉजिकल ने लॉन्च की है मीसल्स और रूबेला की वैक्सीन जिसका नाम रखा गया है मबेला, ठीक है। तमिलनाडु के अंदर ये लॉन्च हुई है, इसको डेवलप किया गया है in collaboration of Polyvac Institute of Vietnam और यहाँ पर आपका इंडियन इम्यूनोलॉजिकल लिमिटेड। अब आप देखो कि ये जो पूरा का पूरा आपका ह्यूमन बायोलॉजिकल इंस्टीट्यूट है इसका एक डिवीजन है आपका आईआईएल। इसकी स्टैब्लिशमेंट 1998 में हुई थी और तब से ये भारत के अंदर वैक्सीन्स को लेकर फोर फ्रंट पे काम कर रही है। इवन जब इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई इन दैट सेम ईयर यहाँ पे पहली फर्स्ट सेफ वर्नोसेल रैबीज की जो वैक्सीन थी वो जो है इस इंस्टीट्यूट ने डेवलप की जिसका नाम है अभारब, ठीक है। Now Boita Bandana celebrated in which of the following states? तो देखो यहाँ पर उड़ीसा के अंदर ये जो है सेलिब्रेशन होता है। प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने अभी रिसेंटली जो आपका ये बोईता बंदना समारोह है यानी सेरेमनी है उसमें पार्टिसिपेट किया था। पारादीप पोर्ट अथॉरिटी पे ये पूरी की पूरी जो बोट पूजा है वो ऑर्गेनाइज कराई गई थी। अब देखो बोईता बंदना का जो मतलब होता है वो होता है बोट पूजा, और द्रौपदी मुर्मू ऐसी पहली प्रेसिडेंट बन गई हैं जिन्होंने पारादीप पोर्ट को जो है विजिट किया आफ्टर इट्स कंस्ट्रक्शन, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद इन्होंने कई सारे मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क्स को जो है यहाँ पे इनोग्रेट किया और साथ ही साथ आप देखोगे कि इन्होंने कई सारे रिजर्वॉयर और वाटर ट्रीटमेंट प्लांट और नेक्स्ट जनरेशन के शिप ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम की भी यहाँ पे फाउंडेशन स्टोन्स रखे। बोईता बंदना की अगर हम बात करें तो ये उड़ीसा का बहुत ही एंशियंट जो है और फेस्टिवल है। बेसिकली इस फेस्टिवल को मनाया जाता है जो कि उड़ीसा की मरीटाइम एक्टिविटीज हैं और जो साउथ ईस्ट एशिया के साथ उनकी ट्रेड रिलेशंस है उनको कॉमेमोरेट करने के लिए। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर पोर्ट ऑफ ऑपरेशन एक्सीलेंस का अवार्ड भी दिया गया है पारादीप पोर्ट को, किसमें? ग्लोबल मरीटाइम इंडिया समिट 2023 तो ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप स्टार मार्क कर लोगे। सी इंपॉर्टेंट सब होता है, थोड़ा सा जो और भी ज्यादा ध्यान देने वाला है तो यहाँ पे मैं उसे स्टार मार्क करवा देती हूँ। तो इसमें कंफ्यूज मत होना कि बाकी सब, जो मैं इंपॉर्टेंट मार्क करा रही हूँ सिर्फ वही है, सारी चीजें इंपॉर्टेंट हैं। कुछ चीजों को हमें बिल्कुल ही स्किप आउट नहीं करना होता है, क्योंकि क्या होता है कि न्यूज में जो चीजें आ रही है, जो चीजें स्टैटिक की भी न्यूज में है, करंट में है, वहीं से क्वेश्चन बन के आते हैं आपकी एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कोशिश करती हूँ कि जो भी चीजें हैं मोस्ट ऑफ द टाइम ज्यादा से ज्यादा न्यूज में नहीं है। कई बार मैंने देख ली है कि लाइक जुलाई में भी वो पर्टिकुलर चीज न्यूज में थी, देन नवंबर में भी। तो यहाँ पे एक आइडिया बन जाता है कि बार बार रिपीट होने वाली चीज को एग्जाम में फ्रेम किया जाता है और डायरेक्ट क्वेश्चन तो एग्जाम में आता नहीं है, तो उस टॉपिक के जो आपका पूरा मैटर है उसमें से किसी भी पॉइंट पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हमारी प्रिपरेशन जो है उसी नजरिए से होनी चाहिए, सो that अगर हम एक टॉपिक कवर कर रहे हैं उसमें से कहीं से भी क्वेश्चन आ गया तो हम आराम से उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। Okay, now who sworn in as New Zealand's prime minister? तो न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर बने हैं आपके क्रिस्टोफर लक्सन, ठीक है। ये है आपके क्रिस्टोफर लक्सन। और अगर हम न्यूजीलैंड की पोजीशनिंग देख लें तो ये है आपका ऑस्ट्रेलिया और ये है आपका New Zealand. Now Angkor Wat is located in which of the following countries? तो यहाँ पे अंकोर वाट जो है वो आपका कंबोडिया के अंदर सिचुएटेड है। बेसिकली रिसेंट अभी इसे आपका जो ये पूरा का पूरा अंकोर वाट है इसे eighth wonder of the world जो है वो इस लिस्ट में शामिल किया गया है। अब देखो यहाँ पर फाइनल राउंड में इटली की पोम्पे साइट को हरा कर यहाँ पे अंकोर वाट जो है एट्थ वंडर ऑफ वर्ल्ड बना। अगर हम बात करें तो ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है, 1992 में इसे इस लिस्ट में इंक्लूड किया गया था। अगर आप देखोगे तो इसके पास गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है for the largest religious structure in the world. ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स 500 एकर्स में बनाया गया है। इसे देखो बनाया था आपका किंग सूर्यवर्मन ने ट्वेल्थ सेंचुरी में, जो कि खमेर एम्पायर के किंग थे। इसीलिए इसका पूरा आर्किटेक्चर आप देखोगे तो खमेर आर्किटेक्चर से ही आपका एक एग्जाम्पल है खमेर आर्किटेक्चर का ये पूरा का पूरा कॉम्प्लेक्स, ठीक है। यहाँ पर ओरिजिनली जब इसको बनाया गया था तो उस समय ये एक हिंदू टेम्पल था dedicated to Lord Vishnu, but eventually time के साथ ये जो है धीरे धीरे बुद्धिज्म बुद्धिस्ट टेम्पल में कन्वर्ट हो गया। यहाँ का मेन एम अभी भी विष्णु की जो एट आर्म की स्टैचू है वो पाई गई है, तो वो जो है यहाँ का मेन अट्रैक्शन है। साथ ही साथ अगर इस टेम्पल का आप यहाँ पर देखोगे जो टावर्स बनाए गए हैं तो वो लोटस के शेप में बनाए गए हैं और वो एकदम माउंट मेरो की तरह दिखते हैं। तो देखो माउंट मेरो क्या है ना कि माउंट मेरो बुद्धिज्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म के अंदर, इन रिलीजन के अंदर जो है ये माना जाता है कि माउंट मेरो ही यूनिवर्स का सेंटर है, ठीक है, एक की माइथोलॉजिकल बिलीफ है। तो यहाँ पर आप इस टेम्पल का जब टावर देखोगे तो वो भी माउंट मेरो की तरह ही बनाया गया है, कुछ उसी तरीके से डिपिक्ट होता है।
Now which country is set to chair the International Sugar Organization for the year 2024? तो देखो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा बी, भारत को जो है बनाया गया है यहाँ पर इंटरनेशनल शुगर ऑर्गेनाइजेशन का चेयरपर्सन फॉर द ईयर 2024। 63rd काउंसिल मीटिंग चल रही थी आपकी आईएसओ की, और आईएसओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? लंदन में, ठीक है। तो लंदन के अंदर ये मीटिंग चल रही थी और उसी में ये निर्णय आया। वहां पर भारत को प्रेजेंट कर रहे थे फूड सेक्रेटरी संजीव चोपड़ा। अगर हम देखें यहाँ पर भारत के अंदर स्टेट वाइज शुगर केन का प्रोडक्शन, तो उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा शुगर प्रोड्यूस करता है, फिर महाराष्ट्र है, एंड देन फिर कर्नाटका है। भारत जो है लार्जेस्ट कंज्यूमर है और सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है शुगर का पूरे वर्ल्ड में। अबाउट 15% अगर आप देखोगे तो शुगर का कंजम्पशन है वो भारत से होता है, और भारत जो है पूरे वर्ल्ड का 20% शुगर जो है वो प्रोड्यूस करता है। Now, name the world largest iceberg that recently began an unusual journey. देखो यहाँ पर जो सबसे लार्जेस्ट आइसबर्ग है उसका नाम है ए टू ट्वेंटी थ्री ए। ये जो है दुनिया का लार्जेस्ट आइसबर्ग है जो कि स्टेशनरी पोजीशन पे है पिछले 3 डेकेड से, यानी कि 30 सालों से। अब यहाँ पर हमें क्या देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर 30 सालों के बाद ये जो आपका आइसबर्ग है ए ट्वेंटी थ्री ए, ये मूव करना शुरू हो गया है। और आप देखोगे कि स्ट्रॉन्ग विंड्स और ओशन करंट्स की वजह से ये आपका जो अंटार्कटिका पेनिनसुला है उसकी नॉर्दर्न टिप की तरफ चल, चल रहा है। बेसिकली इसकी जो, अ, लोकेशन है वो हम देखें तो ये ओरिजिनेट हुआ है वेस्ट अंटार्कटिका का जो आपका फिल्चनर रोन आइस शेल्फ है वहां से 1986 में। Okay, now whose tenure has been extended again by BCCI as the head coach of Indian cricket team? तो देखो यहाँ पर राहुल द्रविड़ का जो टेन्योर है वो बढ़ा दिया गया है। राहुल द्रविड़ जो है, अ, वो उन्हों, वो जो है हेड कोच बने थे इंडियन क्रिकेट टीम में के 2021 में। अब यहाँ पर उनका जो टेन्योर है वो अपकमिंग जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला है जो जून में कंडक्ट कराया जाएगा, तो तब तक यहाँ पर इनका टेन्योर बढ़ा दिया गया है और ये जो है आपके इंडियन क्रिकेट टीम के कोच ही रहेंगे। आप सब मुझे बताओ कि जो world cup T twenty world cup होने वाला है उसकी होस्ट कंट्री कौन है? कमेंट सेक्शन में तुरंत आंसर करो कि जो आपकी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला है 2024 में उसकी होस्ट कंट्री कौन सी है। ठीक है, please do reply in comment section. Now next question, in which state India's first telecom centre of excellence is going to be set up? तो देखो ये जो है आपका उत्तर प्रदेश यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा आंसर, उत्तर प्रदेश के अंदर सेटअप किया जाएगा। बेसिकली यहाँ पर 30 करोड़ का जो है पूरा का पूरा फंड एलोकेट किया गया है फाइव जी ए आई और सिक्स जी ए आई रिसर्च के लिए। सीएम योगी आदित्यनाथ ने ये कहा है कि ये जो पूरा का पूरा भारत का पहला टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है ये आपका सहारनपुर आईआईटी रुड़की के अंदर जो है स्टैब्लिश किया जाएगा। ओके, इसका फाउंडेशन स्टोन कब रखा जाएगा? तो ये रखा जाएगा दिसंबर 5 2023 में।
Now who has been appointed as director of HDFC bank? तो देखो यहाँ पर हर्ष कुमार भनवाल को जो है एचडीएफसी का डायरेक्टर जो है अपॉइंट किया गया है। बेसिकली ये तीन साल के लिए जो है ये डायरेक्टर की पोस्ट संभालेंगे, जो कि शुरू होगी 25 जनवरी 2024 से। इसके पहले ये जो है नाबार्ड के चेयरमैन रह चुके हैं 2023 से 2020 तक के टेन्योर के लिए। एचडीएफसी कब फाउंड हुआ था? तो ये अगस्त 1994 में मुंबई के अंदर फाउंड किया गया था। Which state government has launched an unique AMA bank scheme? देखो एएमए बैंक स्कीम उड़ीसा ने लॉन्च की है, ऑप्शन बी हो जाएगा आंसर। अब यहाँ पर देखो जो एएमए बैंक है बेसिकली इसका मेन है एम है कि ये जो भी आपके ऐसे विलेजेस हैं जहाँ पर एक भी बैंक नहीं है, वहाँ उन विलेजेस के अंदर ये बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कराएँगे। तो इसी आपकी स्कीम के तहत 4373 ऐसे विलेजेस को आइडेंटिफाई किया गया है जहां पे इस साल, इस फाइनेंशियल ईयर के एंड तक जो है ये सारी की सारी बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाएंगी। साथ ही साथ जो बैंक है यहाँ पर उनको फ्री स्पेस दिया जाएगा, कोई कॉस्ट या रेंट नहीं लिया जाएगा उनसे for the term of five year, at least पाँच साल तक। इस प्रोजेक्ट के लिए 500 करोड़ का एलोकेशन किया गया है। और साथ ही साथ एएमए बैंक देखो है क्या, एएमए बैंक एक स्मॉल कॉस्ट इफेक्टिव बैंक है, एक छोटी सी ब्रांच होगी जो अलग-अलग जो है बैंकिंग सर्विसेज को ऑफर करेगी in remote areas. Next, which country won Davis Cup 2023? तो देखो इटली ने जो है डेविस कप जीता है। बेसिकली यहाँ पर 47 इयर्स के बाद यानी 1976 के बाद इटालियंस ने जो डेविस कप का टाइटल है वो जीता है। ये कप का ये, ये जो पूरा का पूरा टूर्नामेंट है ये ऑर्गेनाइज किया गया था आपका मलागा स्पेन के अंदर। तो अगर हम डेविस कप की हिस्ट्री की बात करें तो यहाँ पे मोस्ट सक्सेसफुल नेशन रहा है United State of America, 32 times इसने जो है ये डेविस कप टाइटल जीता है। और सेकंड नंबर पे है आपका ऑस्ट्रेलिया जिसने 28 बार इस टाइटल को जीता है। डेविस कप देखो क्या है, ये एक इंटरनेशनल मेंस टेनिस टूर्नामेंट है जो कि अलग-अलग देशों की नेशनल टीम्स के बीच में खेला जाता है। नाउ महिमा कल्ट क्या है? Mahima cult is a religious movement originated in which of the following state? तो महिमा कल्ट जो कि एक रिलीजियस मूवमेंट है वो ओरिजिनेट हुआ था ये ओडिशा के अंदर, ठीक है। यहाँ पर देखो union minister of education and skill development and entrepreneurship Shri Dharmendra Pradhan ने दो दिन की एक इंटरनेशनल सेमिनार ऑन संथा कवि भीमा भोई के ऊपर जो है इनॉग्रेट की। ये जो सेमिनार था ये आपका चल रहा है महिमा कल्ट की लेगेसी को कमेमोरेट करने के लिए भुवनेश्वर के अंदर। महिमा कल्ट क्या है? देखो बेसिकली यहाँ पर नाइनटीन सेंचुरी के आसपास जो महिमा गोसीन है और उनके जो डिस्पल है यानी उनके जो शिष्य है भीमा भोई, इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया ओडिया सोसाइटी में। इनका क्या मैसेज था? देखो इन्हों जो एक रिलीजियस का रिलीजियस रिफॉर्म होता है तो हम उस तरीके में देखते हैं। यहाँ पे उड़िया सोसाइटी के अंदर इन्होंने कहा कि जो एक रिलीजियस या फिर स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी आती है वो आइडल वर्कशिप से नहीं आती है, क्योंकि भगवान एक फॉर्मलेस डिवाइन है, उनका कोई फॉर्म नहीं है। और साथ ही साथ उन्होंने ये बताया कि हमें हमेशा जो है सिंप्लिसिटी, इक्वालिटी और डिवोशन के साथ जो है स्पिरिचुअलिटी पे फोकस करना चाहिए। तो देखो समाज के अंदर बेसिकली वो यही बताना चाह रहे थे कि इक्वालिटी कितनी इंपॉर्टेंट है, हमें एक दूसरे को नीचा नहीं दिखाना है, और साथ ही साथ जो एक धर्म के अंदर ढोंग का कंसेप्ट है वो सारी चीजों को ये जो कल्ट है महिमा कल्ट वो सिरे से खारिज करता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है कंट्रीब्यूशन ओडिया सोसाइटी के अंदर इन्होंने दिया, तो इसलिए जो है यहाँ पे इस इंटरनेशनल सेमिनार के थ्रू हम इन्हें कॉमेमोरेट कर रहे हैं। Now what is a new name proposed for the Ayushman Bharat health and wellness centre? तो देखो नाम रखा गया है आयुष्मान आरोग्य मंदिर। अब यहाँ पर आयुष्मान आरोग्य मंदिर के नाम से जाने जाएंगे Ayushman Bharat health and wellness care centres. ठीक है, यहाँ पर इनके लिए एक टैगलाइन भी बनाई गई है, आरोग्यम परम धनम। ठीक है, ये टैगलाइन ध्यान में रखोगे आप। देखो जो आपका Ayushman Bharat health and wellness centre का कंसेप्ट है, ये जो इंडिया की फ्लैगशिप प्रोग्राम है आयुष्मान भारत, उसके तहत आता है। आयुष्मान भारत जो है इसको लॉन्च किया गया था 2017 में as a, as a part of national health policy, और इसका मेन एम है यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को अचीव करना, और साथ ही साथ जो हमारा एसडीजी है sustainable development goal leaving no one behind, उसके भी आइडिया को, उसकी भी टारगेट को अचीव करना। ठीक है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो कि आपकी ministry of family and health sorry ministry of health and family welfare के अंदर काम करती है, तो ये अथॉरिटी जो है पूरी इंप्लीमेंट करेगी आयुष्मान भारत की स्कीम को। Okay, now which South Asian country become first to for, uh, formally register a case of same-sex marriage? देखो नेपाल के अंदर जो है, नेपाल ऐसी पहली कंट्री बन गई है, साउथ एशियन कंट्री बन गई है जिसने सेम सेक्स मैरिज को रजिस्टर किया है। बेसिकली 2007 में जो नेपाल की सुप्रीम कोर्ट है उसने इसकी परमिशन दे दी थी, लेकिन 2015 में नेपाल के संविधान के अंदर इसे इंटीग्रेट किया गया और क्लियरली लिखा गया कि हम जो है धर्म के सेक्सुअल सेक्सुअल ओरिएंटेशन के आधार पर जो है कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे। और फाइनली अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पे सेम सेक्स मैरिजेस को रजिस्टर भी किया जाने लगा है। नेपाल की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर ताइवान जो है नेपाल को छोड़ के ऐसी एक और कंट्री है एशिया के अंदर जहाँ पे जो आप देखोगे सेम सेक्स जो मैरिज है वो लीगलाइज है।
Now in the World Digital Competitiveness Index 2023 what's the position of India? तो इंडिया की पोजीशन है आपकी फोर्टी नाइन्थ। देखो यहाँ पर आईएमडी यानी कि International Institute for Management Development जो है वो आपकी वर्ल्ड डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स निकालता है। बेसिकली इस इंडेक्स में पर्टिकुलर कंट्री के, अ, अ, अंदर जो है डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, डिजिटल एनवायरनमेंट कैसा है, डिजिटल लेजिस्लेशन, डिजिटल पॉलिसी, इन सारी चीज़ों को जो है, अ, यहाँ पे इवेलुएट किया जाता है और उसके आधार पर रैंकिंग दी जाती है। तो भारत की रैंकिंग है यहाँ पर 49 और अगेन यूएसए ने इसमें टॉप किया है। सेकेंड रैंक, अ, इस इंडेक्स में पाई है नीदरलैंड ने और सिंगापुर जो है वो थर्ड रैंक पर है। Now in which country COP 28 is scheduled to be held? तो यहाँ पर देखो यूएई के अंदर जो है, अ, जो आपका कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 28 एडिशन है वो होने वाला है। बेसिकली देखो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है दो दिन की विजिट पे गए हैं दुबई के अंदर यूएई में, जहां पर 30 नवंबर को वो इस समिट को अटेंड करेंगे। यहाँ पे साथ ही साथ जब पीएम मोदी इस समिट को अटेंड कर रहे थे तो उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रपोजल रखा है कि जो सीओपी 33 होने वाली है तो 2028 में ये कंडक्ट कराई जाएगी और भारत इसे होस्ट करना चाहता है। तो ये भी एक हाईलाइटेड और इम्पोर्टेंट इवेंट रहा है इस सीओपी, अ, इस, अ, कॉन्फ्रेंस का, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर जो टोटल, अ, जो ये समिट है वो कब से कब तक चलेगी, तो 28 नवंबर से 12 दिसंबर तक ये समिट जो है कंडक्ट कराई जाएगी। कौन है चेयरमैन, प्रेसिडेंट कौन है, यूएई, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो ये भी आप याद रखोगे, डोंट फॉरगेट, डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आ सकते हैं आपके। अब हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं, इंपॉर्टेंट चीजें जो सीओपी 26 ग्लासगो के अंदर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर अनाउंस की थी। तो यहाँ पर स्पेसिफिकली 5 टारगेट यानी कि जिसको पंचामृत कहते हैं वो, अ, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कहा था कि हम ये पंचामृत के, अ, अ, रूप में 5 टारगेट जो है वो स्पेसिफाई कर रहे हैं जिसे हम आने वाले समय में अचीव करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर life, that is mission lifestyle for environment की भी अनाउंसमेंट हुई थी और 2070 तक भारत को नेट जीरो इमीटर का स्टेटस जो है वो पा जा-, पा-, पाना है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर सीओपी 26 में हुई थी। अब इस मीटिंग में हम इन्हीं सारी चीजों को जो है एक स्टेप और आगे लेके बढ़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, who was honoured with the prestigious Legion d'Honneur, the highest French civilian award. तो ये अवार्ड दिया गया है वी आर ललितांबिका को। वी आर ललितांबिका जो है वो फॉर्मर डायरेक्टर रह चुके हैं human space flight programme at the ISRO और इन्हें जो है फ्रेंच का सबसे highest civilian award Legion d'Honneur दिया गया है। ये अवार्ड जो है स्टैब्लिश किया था नेपोलियन बोनापार्ट ने 1802 के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been named the 2023 UNHRC Nansen Refugee Award for Global Laureate for Championship the Right of Education for Displaced Children. तो देखो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अब्दुल्लाही मायर, ठीक है। अब्दुल्लाही मायर को जो है बेसिकली इनका जो काम है right to education for displaced children, तो ये इस फील्ड में जो है आपका काम करते हैं कि जो डिस्प्लेस्ड चिल्ड्रन है, जो रिफ्यूजी कैंप्स में बच्चे रह रहे हैं, उनकी शिक्षा का क्या। तो देखो एजुकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है लाइफ की, ठीक है। तो यहाँ पर एजुकेशन पाना इन बच्चों का अधिकार है, तो वो अधिकार इनको कैसे मिलेगा जब ये रिफ्यूजीज कैंप में रह रहे हैं जो बच्चे, तो यहाँ पर इसी चीज के लिए इन्होंने काम किया था। मायर खुद भी जो है एक रेफ्यूजी कैंप में पले बड़े हैं केनिया के अंदर, तो इसलिए यहाँ पर इनका जो एक कनेक्शन है इस राइट टू एजुकेशन से वो काफी दिखता है और इस फील्ड में इन्होंने बहुत ही आउटस्टैंडिंग वर्क परफॉर्म किया है, जिसके लिए इन्हें UNHRC Nansen refugee award global laureate का मिला है, ठीक है। अब ये अवार्ड जो है इनको थर्टीन ऑफ दिसंबर जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर दिया जाएगा। नेक्स्ट देखो, which region is set to have South East Asia first night sky sanctuary. तो देखो साउथ ईस्ट एशिया की फर्स्ट नाइट स्काई सेंचुरी जो है वो आपकी लद्दाख के अंदर सेटअप की जाने वाली है, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी। अब देखो यहाँ पर, अ, जो आपकी Indian Institute of Astrophysics Bengaluru है और department of science and tech government of India के अंदर आता है कि दोनों मिलके इस सेंचुरी को सेटअप करेंगे, ठीक है। यहाँ पर बेसिकली ये पूरी की पूरी अनाउंसमेंट की गई जब न्यू दिल्ली के अंदर लद्दाख प्राइड एग्जीबिशन चल रहा था उस समय पर। अब ये देखो जो डार्क रिजर्व है ये आपका चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का जो पार्ट है ईस्टर्न लद्दाख में ये पड़ती है, हेनले विलेज, वहां पर सेटअप किया जाएगा। देखो जितने भी डाई स्काई रिजर्व्स हैं वो जब बनाए जाते हैं तो कुछ कंडीशंस देखी जाती है कि उस पर्टिकुलर लोकेशन का जो पोल्यूशन लेवल है वो काफी कम हो, जो स्काई है वो काफी क्लियर हो, तो ये सारी चीजें जो है इस आपकी चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के आसपास परफेक्ट पाई गई। अब यहाँ पर ये जो डार्क स्काई रिजर्व है इसके अंदर कई सारे ऑप्टिकल, इंफ्रारेड और गामा रेज टेलीस्कोप भी लगाए जाएंगे। Next, until when has the Union Cabinet approved the continuation of fast track special court for cases related to sexual crime? यहाँ पर थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 हो जाएगा आपका आंसर। देखो बेसिकली यूनियन कैबिनेट ने जो फास्ट ट्रैक कोर्ट चल रहे थे ये सेटअप हुए थे 2019 में। 2018 में जब निर्भया कांड हुआ उसके बाद जो निर्भया केस था उसके बाद जो है यहाँ पर 1023 फास्ट ट्रैक कोर्ट्स को सेटअप करने की बात कही गई। अब निर्भया फंड से जो है ये सारे के सारे कोर्ट सेटअप किए गए हैं, लेकिन प्रेजेंट की कंडीशन देखते हुए यहाँ पर, अ, जो डिसीजन आया है यूनियन कैबिनेट का वो ये है कि अभी हमें 3 साल तक और थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 तक इन कोर्ट्स को चलाना चाहिए। बेसिकली देखो यहाँ पर, अ, जो, अ, नॉर्मल कोर्ट की प्रोसीडिंग्स हैं, ठीक है, वहां पर बहुत टाइम लगता है, तो इसलिए ये फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बनाए गए थे कि जो सेक्सुअल, अ, क्राइम या ऑफेंस कमिट हो रहे हैं उसमें जो है जल्दी से जल्दी जो है जस्टिस मिल सके विक्टिम को, ठीक है, कोई भी किसी भी प्रकार का अनजस्टिस ना हो, क्योंकि justice delay is justice denial, एक ये भी कंसेप्ट है, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि 10 साल बाद उसको सजा हो रही है तो वो भी एक तरीके का डिनायल ही है जस्टिस का। तो यहाँ पर इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए जो टेन्योर है वो और आगे बढ़ा दिया गया है।
Now where does the Raas Mahotsav, जो कि दुनिया, दुनिया का world largest inhabited river island है, वहां पर कंडक्ट कराया जा रहा है? तो आपसे इस क्वेश्चन में पूछ रहा है उस आइलैंड का नाम। तो देखो मजूली आइलैंड जो है आसाम के अंदर, वहां पर जो है ये आपका फेस्टिवल रास महोत्सव कंडक्ट कराया जा रहा है। अब रास महोत्सव से आप देख सकते हो इमेज में यहाँ पे कृष्ण लीला या फिर आप कह लो नियो वैष्णव वैष्णविज्म जो फॉलो करते हैं आसामीज, वो इस फेस्टिवल को मनाते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर देखोगे कि जो मजूली आइलैंड है वो आपका दुनिया का सबसे बड़ा इनहेबिटेड जो है रिवर आइलैंड है। रिवर आइलैंड की बात हो रही है, ये भी चीज़ आप ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ब्रह्मपुत्रा जो आपकी रिवर है उसके आसपास कई सारे वैष्णवाइट जो है मोनेस्ट्रीज हैं, जिसको हम सतरास भी कहते हैं। तो यहाँ पर जो है ये यहाँ के लोग जो है इस फेस्टिवल को जो है, अ, मनाते हैं, जहाँ पर लोकल परफॉर्मेंस दी जाती है जो कि एक डांस फॉर्म है, भवोना कहते हैं, जिसे यहाँ पर आर्टिस्ट आते हैं और कई सारे, अम, जो माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स हैं उनको जो है यहाँ पे उनके एक्ट्स को परफॉर्म करते हैं। Okay, now which wildlife sanctuary is posed to become the second home for Asiatic lion? तो एशियाटिक लॉयन का जो सेकेंड होम बनने वाला है वो आपका बर्दा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनने वाली है, ठीक है। बेसिकली गिर के बाद जो है बर्दा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को यहाँ पे एशियाटिक लॉयंस का सेकेंड होम बनाया जाएगा। गुजरात का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने ये प्रपोजल किया है कि project lion at the rate 2047 का जो प्रोजेक्ट है उसके यहाँ पे इस प्रोजेक्ट के तहत ये किया जा रहा है कि दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अब एशियाटिक लॉयन को जो है यहाँ पर इनहेबिट किया, हैबिटेट किया जाएगा और यहाँ पर इनकी जो ग्रोथ है उसको और प्रमोट किया जाएगा। तो किस तरीके से यहाँ पर ये एडजस्ट हो पाते हैं कि नहीं हो पाते हैं, अब इन सारी चीज़ों को जो है देखा जाएगा। बर्दा लाइफ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो आपकी 1979 में स्टैब्लिश की गई थी। अगर, अगर आप पर्टिकुलरली डेटा देखोगे तो 2020 में यहाँ पर 674 लॉयंस पाए गए, ठीक है। 2015 में यहाँ पर 523 थी। तो अब आप देखो कि ये जो है आपका जो ये पर्टिकुलर बर्दा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये इस डेटा से दिखाती है कि यहाँ पर लॉयंस के लिए जो कंडीशंस हैं वो फेवरेबल है, क्योंकि डेटा ये दिखा रहा है कि 523 लॉयन से यहाँ पर, अ, जो 2015 में थे 2020 तक 674 हो गए हैं, यानी कि ग्रोथ देखने को मिली है। यानी कि गिर फॉरेस्ट के अलावा यहाँ पे बर्दा भी जो लॉयंस है उनकी, अ, उनकी जो हैबिट्स, अ, हैबिटेट है उनको सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। अब देखो हर साल 10 अगस्त को जो है हम वर्ल्ड लॉयन डे सेलिब्रेट करते हैं। लॉयन की कौन कौन सी टू स्पीसीज है यहाँ पे, अफ्रीकन लॉयन है और एक एशियाटिक लॉयन है, पैंथेरा लियो लियो और Panthera leo persica. Now What is the allocated budget for the implementation of Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyay Maha Abhiyan? तो ये जो प्रधानमंत्री जनजातीय न्याय महाअभियान है उसके लिए कितना बजट एलोकेट किया गया है? चौबीस हजार करोड़ का जो बजट है वो पूरा का पूरा एलोकेट किया गया है। बेसिकली यहाँ पर जो 75 पीवीटीजीज है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइब ग्रुप आपके टोटल 18 स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी में, तो यहाँ पे इनके अपलिफ्टमेंट की बात हो रही है इस स्कीम के अंदर, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ने ये जो पूरा का पूरा अनाउंसमेंट है ये आपका ट्राइबल प्राइड डे 15 नवंबर के दिन जो है ये सारी की सारी चीजें की झारखंड के अंदर, ठीक है। इस स्कीम का काम क्या है? बेसिकली जो ये 75 आपके पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइब्स हैं इनको permanent housing, road connectivity, piped water, mobile medical unit, hostel construction, anganwadi की फैसिलिटी, स्किल डेवलपमेंट सेंटर, ये सारी चीजें जो है यहाँ पे प्रोवाइड कराना। तो इसके लिए चौबीस हजार करोड़ का जो है टोटल का टोटल टोटल बजट आउटलेट जो है रखा गया है, जिसमें से आपका पंद्रह हजार रुपए के आसपास जो है आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट देगी और एट थाउजेंड करोड़ के आसपास जो है वो स्टेट्स लगाएंगे अपना खुद से। तो अभी तक हमने सारे एमसीक्यूज जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे उनकी डिटेल एनालिसिस भी कर ली, डिस्कशन भी कर लिया। सी अगर कोई भी आपको डाउट हो या फिर कोई भी सजेशन हो तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हो, बता सकते हो, या फिर कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है? Who has been selected as the first global ambassador for Olympic Team Friends by International Olympic Committee? ठीक है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर आप सब कमेंट सेक्शन में करो। साथ ही साथ अगर इस लेक्चर की पीडीएफ आप सभी को चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट parcham classes dot in पर जाओगे, वहां पर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ अवेलेबल करा दी जाएगी। और जिन स्टूडेंट्स के पास पीडीएफ बैंक है उनके पीडीएफ बैंक में ऑटोमेटिक ये लेक्चर जो है, लेक्चर की पीडीएफ जो है आपको अवेलेबल करा दी जाएगी। जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता है मैं बता दूं कि पीडीएफ बैंक के अंदर आपको जितनी भी यूट्यूब पे लेक्चर है parcham classes के, उन सब की पीडीएफ वहां पे अवेलेबल करा दी जाती है। That's all for today. Till then take care.